हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम नर्सरी क्लास की इंग्लिश की वर्कशीट सॉल्व करेंगे। ये जो वर्कशीट है बच्चों के हाफ ईयरली एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। सबसे पहला क्वेश्चन है write alphabets A to Z. पहले बच्चों ने अल्फ़ाबेट ए से लेकर जेड तक लिखने होते हैं। में हमने अल्फ़ाबेट ए से लेकर जेड तक लिख दिए। इसी तरह से बच्चों ने भी अल्फ़ाबेट लिखने होते हैं। जहाँ तक nursery class को अल्फ़ाबेट करवाए होते हैं वहीं तक के अल्फ़ाबेट बच्चों को लिखने को दिए जाते हैं। सेकंड क्वेश्चन है राइट मिसिंग अल्फ़ाबेट। यहाँ पे अल्फ़ाबेट लिखे हुए हैं और कुछ अल्फ़ाबेट यहाँ पे मिसिंग है, तो बच्चों ने अल्फ़ाबेट को पढ़ते हुए मिसिंग अल्फ़ाबेट को यहाँ पे फिल करना होता है। जैसे यहाँ पे लिखा है ए फॉर एप्पल, यहाँ पे लिखना है बी फॉर बॉल, सी लिखा हुआ है, डी ई लिखा हुआ है, यहाँ लिखेंगे एफ जी एच आई लिखा हुआ है, जे के लिखा हुआ है और एल भी लिखा हुआ है, एम एन लिखा हुआ है, ओ पी लिखा हुआ है, क्यू आर लिखा हुआ है, एस टी लिखा हुआ है, यू वी लिखा हुआ है, डब्ल्यू भी लिखा हुआ है, यहाँ लिखेंगे एक्स वाई लिखा हुआ है, जेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है look at the picture and write their name. यहाँ पे पिक्चर बनाई है तो बच्चों ने पिक्चर को पहचानना है और उस अल्फ़ाबेट को यहाँ पे लिखना है जिससे कि वो पिक्चर स्टार्ट होती है। जैसे यहाँ पे बनाया है एप्पल, एप्पल स्टार्ट होता है ए अल्फ़ाबेट से, तो यहाँ पे फिल करेंगे ए फॉर एप्पल। नेक्स्ट है fish, F for fish. Butterfly, butterfly start होती है बी अल्फ़ाबेट से, तो यहाँ पे लिखेंगे बी से बटरफ्लाई। नेक्स्ट है आइसक्रीम, आइसक्रीम स्टार्ट होती है आई अल्फ़ाबेट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच अल्फ़ाबेट विद पिक्चर्स। यहाँ पे कुछ अल्फ़ाबेट लिखे हैं और सामने पिक्चर बनाई है। सबसे पहले लिखा है आर, तो हम देखेंगे कि कौन सी पिक्चर है जो आर से स्टार्ट होती है। जैसे यहाँ पे है ball, rose, kite, umbrella and a mango. तो आर से जो स्टार्ट होती है वो है रोज़, तो आर को हम रोज़ के साथ मिला देंगे। नेक्स्ट है के, के से बनता है काइट, तो हमने के अल्फ़ाबेट को काइट के साथ मैच करना है ऐसे। नेक्स्ट है एम, एम से बनता है मैंगो, तो हमने एम को मैंगो के साथ मैच करना है ऐसे। नेक्स्ट यहाँ पे यू लिखा हुआ है, तो यू को हमने अम्ब्रेला के साथ मैच करना है ऐसे। आगे जो अल्फ़ाबेट है वो है बी, बी से बनता है बॉल, तो हमने बी को बॉल के साथ मैच करना है ऐसे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट कम्स आफ्टर. यहाँ पे जो अल्फ़ाबेट दिए हैं हमने आफ्टर वाले अल्फ़ाबेट को यहाँ पे फिल करना है। व्हाट कम्स आफ्टर डी, तो यहाँ पे हम फिल करेंगे ई। डी के बाद क्या आता है? E. What comes after G, तो यहाँ पे हम फिल करेंगे H. What comes after L, तो यहाँ पे लिखेंगे हम M. What comes after S, it is T. What comes after V, it is W. What comes after Y, it is Z. What comes between? What comes between I and K, it is J. It is J. What comes between E and G, it is F. What comes between P and R, it is Q. What comes between L and N, it is M. Next question है सर्कल द करेक्ट अल्फ़ाबेट. यहाँ पे कुछ पिक्चर बनाई है और सामने अल्फ़ाबेट लिखे हैं। बच्चों ने पिक्चर को रिकॉग्नाइज करना है और सही अल्फ़ाबेट के ऊपर सर्कल करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो पिक्चर है ये है बटरफ्लाई। तो बटरफ्लाई बनती है बी अल्फ़ाबेट से, तो यहाँ पे लिखा है ए बी सी, तो हमने बी के ऊपर ही सर्कल करना है ऐसे। नेक्स्ट है यहाँ पे अम्ब्रेला बनाया गया है, तो जो यहाँ पे अल्फ़ाबेट लिखे हैं एस टी यू, अम्ब्रेला बनता है यू अल्फ़ाबेट से, तो बच्चों ने यू के ऊपर सर्कल करना है इस तरह से। नेक्स्ट है स्टार, स्टार बनता है एस अल्फ़ाबेट से, तो यहाँ पे हमने एस के ऊपर सर्कल करना है ऐसे। नेक्स्ट जो पिक्चर है ये है फिश, फिश बनती है एफ अल्फ़ाबेट से, तो यहाँ पे लिखा है ई एफ जी, तो हमने एफ के ऊपर सर्कल करना है इस तरह से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बच्चों को इंग्लिश राइम सुनाने को कहा जाता है। जो भी उनको राइम करवाई जाती है वही राइम बच्चों ने क्लास टीचर को सुनानी होती है और इसके साथ ही बच्चों से चार्ट रीडिंग भी करवाई जाती है ताकि बच्चों को अच्छे से रीडिंग भी आनी चाहिए। तो आज की हमारी वीडियो नर्सरी क्लास के लिए थी। इस वीडियो में हमने नर्सरी क्लास की इंग्लिश की वर्कशीट सॉल्व की।